दो नमबर अनांद संसकार उडा सेख सिखनी दा विया दिना जाधपाद गोत विचारे देव होना चाहिए एडा सेख दी पुत्री दा विया सेख नाल ही हुवे E. सेख दा व्या अनांद रीती नाल करना चाहिए ससा लड़की लड़के दा व्या बच्पिन विच करना विवर्जत है आहा ज़ाद लड़की सरीर मानते अचार करके व्या करन्दे जोग हो जावे तक इसे जोग सेख नाल अनांद पड़ाया जावे कका अनांद तों पईना कुड़माई दी रसम जुरूरी नहीं पर ये कामी व्यता लड़की वाले किसे देन संगत जोड़के शिरी गुरु ग्रान सेहर जी दे हजूर अरदासा सोद के एक किरबान कड़ा ते कुछ मिठा लड़के दे पले पागें खका अनांद दा देन मुकरर करन लगयां कोई थेतवार चंगे मंदे देन दी खोज करन लई पत्तरी वाचना मानमत है कोई देन जो दोहां तेरानू आपस वेच सला करके चंगा देसे नियत कर लेना चाहिए गगा सेरा मुक्ट जांगाना बनना पितर पूजने कच्ची लसी विच पैर पौना बेरी जा जंडी वड़नी कडोली पागनी रोस के जाना शांद पढ़ने हवन करना वेदी गजनी वेशवादाना श्रावाद मानमत है कगा जितने थोड़े आदमी लड़की वाड़ा मंगावे उतने ना लेके लड़का सोरे कर जावे दोई पासी गुरबानी दे शव्द गाये जान ते फते गजाई जावे मंगा ब्याविले सिरी गुरू गरांसाइब जी दे हजूर दिवान लगे संगट जारागी की तनकर्न फिर लड़की ते लड़का सिरी गुरू गरांसाइब जी दे हजूर बठाए जान लड़की लड़के दे खबे पासे बैठे संगती आगया लएके अनांद पड़ोन वाड़ा से मर्द जाए इस तरी लड़के लड़की ते उना दुआ दे मापयां जा सर बराहन खड़ा करके अनांद दे अरामदा अरदा सासो दे फिर ओ लड़के लड़की नू गुर्मत उनसार ग्रिस्त तर्म दे खरजांदा उपदेश करे पहले दोहानू सांजा उपदेश करे इस विच सुही रावदियां लामा दे पावनसार पती पतनी जे सबांदनू जीवते परमात्मा दे प्यार दे नमूने ते टालण दी विदी दसे आपस विच परेम दवारा एक जोत दोए मूर्ती होना दसे ते अकोर गिरिष्ट तर्मन बॉंदे हुए आपने सांजे परता अकाल पुर्खना एक मेक होना दिरडावे दोहा ने एस संजोग न मुखन मनुखा जनम दी जातरा नू सफलता नार ने बॉंदा साधन बनोणा है दोहा ने इस संजोग दे रही पवितर ते गुर्मुखी जीवन बतावना है फिर लड़के ते लड़की नू आपो आपने वखो वखरे गिरिष्ट तर्म दे हरज दसे जान वर्नु दस्या जावे के लड़की वाड़या ने तहानू ही सब तो वधीग जोग जान के वर चुनेया है आपने अपनी पतनी उनू अर दंगी जान के सार्या अवस्था वेच एको जा प्यार कारना ते वांडशकना है एस दे सरीर ते इज़त दे राखे तुसी हो इस्तरी बर्त तर्म बिच पके रहना एस दे माता पिता ते सबंदियानू आपने माता पिता ते सबंदियान दे तोल आदर देना कन्यानू दस्या जावे के आप श्री गुरु ग्रंसाय ते संगर दे हज़ूर एस सजण दे लाड़ लाया जान्दा है आप इना दे निर्मल पवेच रहीं दे होए इना नू ही आपने सारे प्रेम ते शर्दाता मालट संगर दोखसोख देश पर देश विच आपने पती बर्ट तना बिच पके रहना सेवा करनी इना दे पिता ते सबंदियानू आपने माता पिता ते सबंदियान वांग जानना उपदेश्तियां गल्ला कारदे हुए वारते कन्यादों में सिरी गुर्ग्राण साहब अगे मत्था टेकन फिर लड़की दा पिता जा मुखी मुखी सबंदी लड़के दा पला लड़की दे खाथ पड़ावे ते ताब्या बैठा सजन सुही महला चौथाविज दितियां लामा दा पाठ सुनावे हर एक लाम दा पाठ होन मगरों अगे वार टे तिच्छे कन्यादा पला फड़के सिरी गुर्ग्राण साहब जी दियां चार परकर्मा कर्मा कर्न समें रागी जा संगत लावानू करामों सार सुर्ण लगाई जान अटे वार कन्या हर एक लाम मगरों मत्हा टेके अगली ला के बैठ जान अनांद करौन वड़ा अनांद सेख दियां पेजियां पांज पौड़ियां के अंतनी पौड़ी दा पाठ करे फिर अनांद दी समावती दा अरदासा सोजया जावे के लाप्रशाद वरताया जावे चच्चा मनमत वाड़ियां दा व्या अनांद रीती नाल नहीं हो सागदा चच्चा लड़के जान लड़की दा संजोग पैसा लेके ना करे जज़्या जे बालकी दे मापे कदांच सबब पैके बालकी दे ग्रेविखे जान अते ओथे परशाद त्यार वे ता खान तो संको चच्चा नहीं आनना खाना सब परम है खाल से नू खाना खवालना सिरी गुरु बाबे अकाल पुर्ख बख्षया है बेटी बेटे वाले आपस में खांदे रहन इसे वास्ते जो गुरु ने दो में साख एक कीते हैं फुटनोड प्रेम सुमारग चज़्या जेस इस्तरी परता कालवास हो जावे ओचावे तां जोग वर देखते उनर संजोग कर लवे सेख दी इस्तरी मर जावे तां ओसलई भी एहो हुकम है नंगा उनर वियादी भी एहो रीत है जो अनांदली उत्ते दसी है तैंका आम हालता में सेख नू एक इस्तरी गे हुद्या दूजा विया नहीं करना चाहिजा ठठा अमर तारी सेंग नू चाहिजा है कि आपनी सिंग नीनू भी अमर शेकाल लवे नंबर तेन मिर्तक संसकाल उडा प्राणीनू मर्न विले जे मंझे थे होवे ता हेठा नहीं उतारना दिवावटी गव मन सवना जां होर कोई मानमत संसकार नहीं करना केवल गुरबाणी दा पाड करना जां वैजुर वैजुर करना एडा, प्राणी दे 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 आगणते ताहा नहीं मारनी, पिटना जा स्यापा नहीं करना, मानुनू वाई गुरुदी रजा विच लिया उनली गुर्बानी दा पाठ जा वाई गुरुदी दा जाप करी जाना चंगा है। एडी, प्राणी पामें छोटी तो छोटी उमरगा हुए, सो भी ससकार ना चाहिए। जिसे ससकार दा प्रबंध ना हो सके, उथे जाल परवा, जह हो तरीका वर्तम तो शंका नहीं करनी। ससा, संसकार न लई देन जा राद दा परमनी करना। हाहा, मिर्तक स्रीर नू शनान करा के, स्वास बस्तर पाए जान, पे करार तकार जुदा न कीते जान। फिर तक्ते उते पाके, चलाने दा अरदासा सो दया जावे, फिर अर्फी न चोक के, शमशान पुमी दजाया जावे। नार विराग में शवदा दा उचार न कीता जावे, ससकार दी थांते पहुंच के चिखा रती जावे। फिर शरीर नू अगनी पेटा करनी अरदासा सो दया जावे, फिर पराणी नू अंगीठी अलते राख के, उतर जाँ कोई होर सबंदी जाँ ही, तू आद अगनी ला देगे। संगत कोजवेश से बैके कीतन करे, जाँ विराग में शवद पड़े। जाँ अंगीठा पूरी तरह बाल उठे, ताँ कपाल के लिए आद करना मन मत है। कीतन सोले दा पाठ करके अरदासा सोद के संगत मोड़ावे। कारा के जाँ लागे दे गुर्द वारे वेच प्रमाणी नमेत सिरी गुर्गरंसे इदा पाठ रखेया जावे। ते अनांद सहब शे पाउडियां दा पाठ करके अरदासा दसमे दिन होवे। जो दसमे दिन ना हो सके जां होर कोई दिन सबंदियां दे सौक नमोख राक के नियत कीता जावे। इस बाठ दे कार्ण वेच कारवाले ते संबंदी राड के हिस्ता लें जी हो सके ता हर रोज नुकी इतन भी होवे। दुशेरे दे पिछों चलाने दी कोई रसम बाकी नहीं रहेंगी। मिर्टक पराणी दा अंगीठा ठंडा उनते सारी दे दी पसम अस्तियां समेत उठा के जालविच परवा कर देती जावे। जां उत्ते ही दाब के जिमी बराबर कर देती जावे। संसकार स्थान ते मिर्टक पराणी दी जादगार बनोनी मनमत है। सराद बुद्दा मरना आद करना मनमत है।